सूर्य का गोचर singh rashi के लोगों के जीवन में एक नए रास्ते को खोजने वाला है, जो आपके लिए धन लाभ के लिए बड़ा उपयुक्त होगा। जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। और आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे सूर्य के राशि परिवर्तन का प्रभाव singh rashi के लोगों के लिए किस तरह से होने वाला है। आपको सूर्य के राशि परिवर्तन से क्या-क्या रिजल्ट मिलेंगे, अगले 30 दिन आपके लिए किन चीजों में सबसे ज्यादा फायदा होगा, कौन सा काम आपके लिए सबसे अच्छा होगा, क्या सावधानियां होंगी, हर एक चीज के बारे में मैं आपको विस्तार से बताऊंगी। इसीलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियां मिलती रहती हैं। तो देखिए, सूर्य जो है वो singh rashi के स्वामी है, यानी आपकी राशि के स्वामी सूर्य माने जाते हैं। पिता, आत्मा और अहंकार के सबसे बड़े कारक हैं सूर्यदेव। हर एक महीने में राशि बदलते हैं और अब राशि चक्र की तीसरी राशि मिथुन राशि में प्रवेश करेंगे, जो कि बुध की राशि है। अब बुध की राशि में जब सूर्य जाएंगे तो बुध के कुछ गुण भी सूर्य को प्राप्त हो जाएंगे, जिसके प्रभाव आपको भी अपने जीवन में देखने को मिलेंगे। जब भी कोई ग्रह किसी राशि में प्रवेश करता है तो उसके राशि स्वामी के प्रभाव भी आते हैं और उसके अलग तरीके से कुछ रिजल्ट भी आपको अपने जीवन में देखने को मिलते हैं। जैसे मिथुन राशि में सूर्य के आते ही व्यक्ति जो है वो बुद्धिमान दिखाई देंगे, वो एक बहुत अच्छे वक्ता होंगे, क्योंकि बुध क्या है, वाणी के कारक ग्रह हैं, तो वाणी सबसे अधिक प्रभावित होगी सूर्य के यहाँ राशि परिवर्तन करने से। रचनात्मक क्षेत्र बहुत अधिक सक्रिय रहेंगे और राजनीति के क्षेत्र में भी सक्रियता बढ़ेगी। आपका जो वाणी है, जो आपका संचार कौशल है, वो बहुत बेहतरीन होगा। और भी कई ऐसे क्षेत्र हैं जहां बहुत अच्छे रिजल्ट आपको प्राप्त होंगे, जिनके बारे में मैं आपको विस्तार से बताने वाली हूं। तो चलिए अब हम विस्तार से जानेंगे पहले कि singh rashi के लोगों को अगले 30 दिन 15 जून से 15 जुलाई तक कैसे रिजल्ट प्राप्त होंगे, क्या सावधानी रख सकते हैं, क्या उपाय आपको प्राप्त होंगे। तो आपकी राशि के स्वामी हैं सूर्यदेव और ये मिथुन राशि यानी आपके एकादश भाव में प्रवेश करेंगे। एकादश भाव कौन सा है? लाभ का भाव है। सूर्य का ये गोचर कई मामलों में बहुत अधिक लाभदायक रहेगा, बहुत अच्छे लाभ देने वाला रहेगा, क्योंकि जब ये लाभ के भाव में जाएंगे, जहां से धन की प्राप्ति होती है, लाभ भाव आपके हर काम क्षेत्र से जुड़ा है, हर कर्म से जुड़ा है, चाहे नौकरी है, व्यवसाय है, दुकानदारी है, कोई भी कार्य है, तो आपको सफलताएं मिलनी शुरू हो जाएंगी। 15 जून से राशि बदलते ही सूर्य के सफलताएं मिलनी शुरू हो जाएंगी। जिस भी काम को आप करना चाहेंगे वो काम आपको प्रशंसा भी दिलाएगा और लोकप्रियता भी दिलाएगा, लोगों से आपको आगे रखेगा। ये ऐसा समय होगा जब आप अपने हर एक काम के जरिए अपने आप को आगे बढ़ता देखेंगे, लाभ प्राप्त कर पाएंगे, अच्छे रिजल्ट प्राप्त कर पाएंगे। आपकी जो महत्वाकांक्षाएं हैं उनकी पूर्ति आप होगी, आपको होगी।
इस समय प्रबल धन लाभ के योग भी बनेंगे। अच्छे धन की प्राप्ति तो होगी ही, धन लाभ के अच्छे योग भी बनेंगे। समाज के जो रसूखदार होते हैं, जो सम्मान प्राप्त लोग होते हैं, उनसे मेल मुलाकात का अवसर मिलेगा। आपका खुद का जो एक व्यक्तित्व है वो लोगों के सामने निखर कर आएगा। आप अपने हर एक संबंध को सुधारते हुए दिखाई देंगे। बस एक छोटा सा आपको ध्यान रखना है कि प्रेम संबंध में उतार चढ़ाव का समय रह सकता है, तो प्रेम संबंध में आपको थोड़ी सावधानी रखनी है। अपनी वाणी का थोड़ा ध्यान से आपको प्रयोग करना है। यदि आप अपने आप को ज़्यादा महत्व देने के बजाय प्रियतम को महत्व देंगे तो ये समय प्रेम जीवन को बहुत पुष्पित और पल्लवित करेगा, सुकून भरा रहेगा, बहुत अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। और अगर आप अभी तक अकेले हैं तो जीवन में किसी की दस्तक सुनाई दे सकती है। आपका सामाजिक दायरा भी बढ़ेगा। विशेष लोग आपकी दोस्ती पसंद करेंगे। सामाजिक तौर पर ये एक महीना, ये तीस दिन आपको अपने परिवार में उन्नति दिलाएंगे। आप अपने परिवार के लिए उन्नति का कारक बन सकते हैं। धन प्राप्ति के लिए बहुत अच्छे प्रयास करेंगे, खूब प्रयास करेंगे और उसमें सफल भी होंगे। इस राशि के जो स्टूडेंट हैं उनको भी शिक्षा में बड़ी उपलब्धि प्राप्त हो सकती है, क्योंकि सूर्य का ये गोचर आपके लिए अच्छी रिजल्ट तो देगा ही, जो कॉम्पिटिटिव एग्जाम में बैठे हैं उनके लिए भी बहुत अच्छे रिजल्ट देने वाला साबित होगा। अच्छे रिजल्ट मिलेंगे। और सूर्य की जो दृष्टि है यहाँ से आपके पंचम भाव पर होगी। पंचम भाव पर दृष्टि आपके लिए फायदे के नए रास्ते खोलेगी। आपके लिए नई नई चीजें आपके सामने होंगी, आपके पास विकल्प होंगे कि कौन से विकल्प को आप चुनते हैं, यानी एक से अधिक आय के स्रोत होंगे, इनकम के सोर्सेज होंगे। व्यापारी वर्ग हैं उनके लिए बहुत अधिक शुभ रहेगा ये, क्योंकि बुध व्यापार के कारक ग्रह हैं, बुध की राशि है जहां सूर्य जाएंगे। इस समय आपको संतान पक्ष से भी कोई अच्छी खबर सुनने को मिल सकती है। और अगर आप शेयर मार्केट से जुड़े हुए हैं, किसी तरह के इन्वेस्टमेंट आप करते हैं, तो शेयर मार्केट से बहुत बढ़िया लाभ आपको देखने को मिलेगा। और कई ऐसी चीजें हैं जहां इस गोचर का प्रभाव सबसे अधिक होगा। मीडिया के क्षेत्र से जुड़े हैं, पत्रकारिता, शिक्षण या स्वास्थ्य, इन सभी चीज़ों में अच्छा लाभ देखने को मिलेगा। या आप किसी यात्रा के फील्ड से हैं, आप पर्यटन उद्योग है आपका, ट्रेवल एजेंसी है आपकी, तो वहाँ भी आपको अच्छे काफ़ी अच्छे अच्छे पैकेज आप लोगों को दे सकते हैं, कुछ एक्स्ट्रा ऑफर दे सकते हैं जिसके ज़रिए आपका कामकाज बढ़ सके। तो यात्रियों की संख्या में वृद्धि हो जाएगी। बुध व्यापार के कारक हैं, ऐसे में जो जातक अपना खुद का व्यापार करते हैं उनके लिए का, काफ़ी अच्छे समर्थन भी होंगे और अपने व्यापार में आप वृद्धि भी कर पाएंगे। इस समय नई कंपनियां, नया व्यवसाय मुनाफा देता हुआ दिखाई दे रहा है। इसके अलावा राजनीति के क्षेत्र से जुड़े जो लोग हैं वो अपनी भूमिका और जिम्मेदारियां दोनों को अच्छे तरीके से निभाएंगे। अगर आप राजनीति के क्षेत्र से जुड़े हैं, आपको कोई पद मिला हुआ है, तो अब आप अपने उस पद को बचाने के लिए या उस पद को ऊपर ले जाने के लिए मेहनत करेंगे, जिसमें राज आपको रिजल्ट भी अच्छा मिलेगा।
इसके अलावा और भी अधिक ऐसे क्षेत्र हैं जहां आपका झुकाव देखने को मिल सकता है, जैसे साहित्य का क्षेत्र हो गया, लेखकों को पहचान मिलने की संभावना बहुत अधिक बढ़ेगी यहाँ। साहित्य, भाषा विज्ञान या फिर ऐसे ही क्षेत्र से जुड़े लेखक जो हैं उनको भी अपनी पहचान मिलने का योग है। पुरस्कृत किया जा सकता है आपको। यहाँ पुरस्कार भी प्राप्ति का योग इस राशि के लोगों के लिए बना हुआ है। इसके अलावा देखिए, संबंध आपके अच्छे रहेंगे और आप अपने आर्थिक पक्ष को भी मजबूत बना पाएंगे। भाग्य का पूरा सपोर्ट मिलेगा। सूर्य का ये गोचर सबसे अधिक शुभ जो रहेगा वो singh rashi के लोगों के लिए रहेगा। पहला तो ये आपकी राशि के स्वामी है, दूसरा ये आपके लाभ भाव में है और पंचम भाव पर दृष्टि है। पंचम भाव से जुड़े जितने भी लाभ हैं, व्यापार हो गया, शिक्षा हो गई, संतान हो गया, प्रेम जीवन हो गया, इन सभी क्षेत्रों में आपको अच्छे रिजल्ट प्राप्त जरूर होंगे। अगर जो इस राशि के स्टूडेंट हैं, आप कहीं एडमिशन प्राप्त करना चाहते हैं तो आपका एडमिशन भी होगा। आप अच्छे आप, आप अपनी मनपसंद कॉलेज की तरफ आगे बढ़ सकते हैं। काफ़ी अच्छा है। अब उपाय की बात कर लेते हैं। तो उपाय के तौर पर रविवार को आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करें, सूर्यदेव को जल अर्पित करें, जो आपके लिए सबसे अच्छा रहेगा, सबसे उत्तम रहेगा। और साथ ही चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये पहुंच सके।